Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में sociology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, जो पिछले 15 से 20 सालों में पूछे गए एग्जाम, चाहे वह यूपी पीजीटी हो या ugc net jrf, GRC हो या असिस्टेंट प्रोफेसर आदि एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को इस वीडियो में शामिल किया गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के practice set के क्वेश्चन नंबर वन को। आज के हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के जौनसार बावर की खस जनजाति में किस प्रकार के विवाह की पद्धति प्रचलित है? ऑप्शन नंबर ए है एक विवाह, ऑप्शन नंबर बी है बहुविवाह, ऑप्शन नंबर सी है बहुपति विवाह और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी बहुपत्नी विवाह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बहुपति विवाह। बहुपति विवाह के निम्न दो प्रकार हैं। पहला कौन सा? पहला है भातृक विवाह, पहला है भातृक विवाह तथा दूसरा है अभातृक विवाह। ठीक है, दूसरा है अभातृक विवाह। ठीक है, और यह जो विवाह है यह खस, टोडा, कोटा और नायर जनजातियों में जो है पाया जाता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, रेंटियर वर्ग की अवधारणा किसने दी है? ऑप्शन नंबर ए है मार्क्स ने, ऑप्शन नंबर बी वेबलन ने, ऑप्शन नंबर सी स्पेंसर ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी पेरेटो ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पेरेटो ने। यानी कि रेंटियर वर्ग और सट्टेबाजी की अवधारणा जो है पेरेटो ने जो है दी है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने जाति को एक बंद वर्ग के रूप में वर्णित किया है? ऑप्शन नंबर ए है आर के मुखर्जी ने, ऑप्शन नंबर बी है डीपी मुखर्जी ने, option number C D N Majumdar ने और लास्ट है हमारा option number D A R Desai ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि डी एन मजूमदार ने। डी एन मजूमदार ने कहा है कि जाति एक बंद वर्ग है। इसका अर्थ है कि भारतीय जाति व्यवस्था में जाति बदलना या अन्य जाति में शामिल होना संभव नहीं है। यह एक बंद वर्ग के समान है जिसमें बाहर निकलना व शामिल होना जो है असंभव है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण का आधार किसे माना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है वर्ण, ऑप्शन नंबर बी जाति, ऑप्शन नंबर सी शक्ति और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपर्युक्त सभी। सामाजिक स्तरीकरण का आधार वर्ण, जाति एवं शक्ति पर जो है आधारित है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण के चार स्वरूप दास प्रथा, जागीरें, जातियां और सामाजिक वर्ग किसने वर्गीकृत किए हैं? ऑप्शन नंबर ए है जॉनसन ने, ऑप्शन नंबर बी बॉटोमोर ने, ऑप्शन नंबर सी पार्सन्स ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी समनर ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बाटोमोर ने। सामाजिक स्तरीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था जो है विभाजित हो जाती है। बाटोमोर ने सामाजिक स्तरीकरण के निम्न चार प्रकार बताए हैं: दास प्रथा, जातियां, जागीर और सामाजिक वर्ग। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जाति एक प्रजातीय सिद्धांत किसने दिया? जाति का प्रजातीय सिद्धांत जो है किसने दिया है? ऑप्शन नंबर ए है जी एस घुरिये ने, option number B D N Majumdar ने, ऑप्शन नंबर सी हर्बर्ट रिजले ने और लास्ट है option number D J H Hutton ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि हर्बर्ट रिजले ने। जात के प्रजाति सिद्धांत के प्रतिपादक हर्बर्ट रिजले हैं। इस सिद्धांत के अनुसार संस्कृतियों के संघर्ष तथा प्रजातियों के संपर्क से भारत में जात के निर्माण की प्रक्रिया जो है संभव हुई है। जब दो समूह एक ही प्रजाति के तथा एक ही रंग आदि के जो है होते हैं तो इनमें पूर्ण सम्मिश्रण जो है हो जाता है, लेकिन अलग-अलग रंग या अलग-अलग प्रजाति के होते हैं तो ये जो है बेमेल हो जाते हैं। ठीक है, तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारत में समन्वित जनजातीय विकास परियोजना आरंभ की गई, कब की गई? ऑप्शन नंबर ए है 1975 में, ऑप्शन नंबर बी 1980 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी 1978 ईस्वी में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी 1987 ईस्वी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1980 ईस्वी में। भारत में समन्वित जनजातीय विकास परियोजना जो है यह वर्ष 1980 में जो है, कब? वर्ष 1980 में जो है आरंभ की गई थी। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, नीचे उल्लिखित जनजातियों में कौन सी मातृवंशी है? ऑप्शन नंबर ए Kharia, option number B Toda, option number C Khasi जनजाति और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संथाल जनजाति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि खासी जनजाति। खासी जो है यह मातृवंशी जनजाति है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्न निम्नलिखित में कौन सा भारत में सांस्कृतिक विविधता का एक सूचक नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है प्रजाति, ऑप्शन नंबर बी जाति, ऑप्शन नंबर सी वर्ण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी धर्म। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वर्ग। वर्ग भारत में सांस्कृतिक विविधता का सूचक जो है या नहीं है। जाति, प्रजाति, धर्म, कर्म आदि जो है ये भारतीय संस्कृति की मुख्य धाराएं हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा सामाजिक विभेदीकरण का उदाहरण है, ना कि सामाजिक अस्थिरीकरण का? ऑप्शन नंबर ए है वर्ग, ऑप्शन नंबर बी लिंग, ऑप्शन नंबर सी भूस्वामित्व और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी शक्ति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लिंग। लिंग, कद, आयु, प्रजाति आदि जो है सामाजिक विभेदीकरण के उदाहरण हैं। सामाजिक अस्थिरीकरण उच्चतम एवं निम्नता के क्रम पर जो है आधारित होता है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, यूनेस्को अध्ययन समूह के अनुसार निम्नलिखित में से किस आधार पर प्रजातियों को वर्गीकृत किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए है प्रजाति की शुद्धता, ऑप्शन नंबर बी है शारीरिक विशेषताएं, ऑप्शन नंबर सी है बौद्धिक हीनता और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी बौद्धिक उच्चता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि शारीरिक विशेषताएं। यूनेस्को अध्ययन समूह के अनुसार शारीरिक विशेषताओं के आधार पर प्रजातियों को जो है वर्गीकृत किया जा सकता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, टोडा जनजाति का अध्ययन किसने किया है? ऑप्शन नंबर ए है रिवर्स ने, ऑप्शन नंबर बी है वी के राय वर्मन ने, ऑप्शन नंबर सी है एल पी विद्यार्थी ने और लास्ट है हमारा option number D S K Srivastava ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि रिवर्स ने। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि रिवर्स ने। टोडा जनजाति का जो अध्ययन है यह रिवर्स ने किया है। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, व्यवस्था के रूप में जाति एक बहुत अच्छी व्यवस्था है, पर जब वह जातिवाद के रूप में परिवर्तित हो जाती है तब वह बहुत हानिकारक हो जाती है। टिप्पणी कीजिए। ऑप्शन नंबर ए पूर्णतया गलत है, ऑप्शन नंबर बी पूर्णतया सही है, ऑप्शन नंबर सी अंशतः सही है और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी तीनों में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पूर्णतया सही है। व्यवस्था के रूप में जात एक बहुत अच्छी व्यवस्था है, पर जब वह जातिवाद के रूप में जो है परिवर्तित हो जाती है तब वह बहुत हानिकारक हो जाती है, क्योंकि जातिवाद राष्ट्रीय एकता और अखंडता को जो है बाधित करती है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ है समाज का। ऑप्शन नंबर ए पेशेगत विभाजन, ऑप्शन नंबर बी भाषागत विभाजन, ऑप्शन नंबर सी सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी क्षेत्रीय विभाजन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन।
सामाजिक सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ है समाज का सामाजिक स्थिति के अनुसार विभाजन। इसका प्रमुख तत्व जो होता है वह श्रेणीबद्ध स्तरण है, जैसे कि जात व्यवस्था, जाति जात व्यवस्था हो गया, वर्ण व्यवस्था आदि। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जाति व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है। ऑप्शन नंबर ए अंतर्विवाह, ऑप्शन नंबर बी व्यवस्था का निर्धारण जन्म से, ऑप्शन नंबर सी अस्पृश्यता और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सामाजिक स्थिति का निर्धारण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि व्यवस्था का निर्धारण जन्म से। जाति व्यवस्था का निर्धारण जन्म से होता है। एक व्यक्ति जिस जात में जन्म ले लेता है आजीवन उसी जात का होकर जो है वह रह जाता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, जात की परिभाषा है। ऑप्शन नंबर ए है जात एक बंद वर्ग है, ऑप्शन नंबर बी है जात एक अंतर्विवाही समूह है, ऑप्शन नंबर सी जात एक बहिर्विवाही है और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जात एक भूभागीय समूह है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जात एक बंद वर्ग है। मजूमदार व मदान ने किसने? मजूमदार, मजूमदार व मदान ने, मजूमदार व मदान, ठीक है, मजूमदार व मदान का मानना है कि जात एक बंद वर्ग है। जात एक ऐसा वर्ग है जिसकी सदस्यता केवल जन्म से ही निश्चित होती है। यह अपने सदस्यों पर विवाह, शिक्षा, व्यवसाय, धर्म, संस्कार तथा राजनैतिक एवं सामाजिक व्यवहार संबंधी अनेक प्रतिबंध जो है लगाता है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी प्रैक्टिस सेट है उन सभी के पीडीएफ वहां अवेलेबल हैं, जिसे आप वहां से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि 2022 में यूपी पीजीटी के काफ़ी पोस्ट sociology से आने वाली है, तो आप लोग जम के अभी से प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिए। और क्योंकि क्या होता है कि जब हमारा एग्ज़ाम पास आ जाता है तब हम उस टाइम पे अपनी प्रिपरेशन अच्छी करने की कोशिश करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप अभी से प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो, अगर आप जो है अभी ये सोच रहे हो कि फॉर्म आने दो, फॉर्म फिलअप कर देते हैं, एग्ज़ाम की डेट आ जाए उसके बाद अपन प्रिपरेशन करेंगे, तो ऐसा आपके साथ होगा कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम के टाइम पे भी कुछ ना कुछ ऐसी प्रॉब्लम हमारे पास आ जाती है जिसकी वजह से हम जो है प्रिपरेशन नहीं कर पाते हैं। तो अभी से यदि आप लोग रेगुलर एक प्रैक्टिस सेट जो हम प्रोवाइड कराते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन, इसको आप अच्छे से प्रिपरेशन कर लेते हैं तो मेरी गारंटी है कि जब हम sociology का जो मेरा टारगेट है प्रैक्टिस सेट का वो जब मैं फिनिश करूंगा और इसको आप बार बार रिपीट करके प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर लेंगे तो मेरी गारंटी है 95% पिछली बार की तरह ही इस बार भी हमारे प्रैक्टिस सेट से फंसने वाला है। ठीक है, तो आप लोग प्रॉपर मेहनत करें यार। और एक रिक्वेस्ट है, थोड़ा सा वीडियो को शेयर वेयर भी कर दिया करिए, ठीक है, इससे हमको भी अच्छा लगेगा थोड़ा सा। आए बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर ए है जाति तथा वर्ण दोनों जन्म पर आधारित है। ऑप्शन नंबर बी है जाति तथा वर्ण दोनों कर्म पर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी जाति तथा वर्ण दोनों समाज की स्तरीकरण करते हैं। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जाति तथा वर्ण दोनों वर्ग व्यवस्था पर आधारित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जाति तथा वर्ण दोनों समाज के स्तरीकरण पर जो है आधारित है। ठीक है, जाति जो है यह जन्म पर आधारित होता है, जाति वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित है। ठीक है, जाति जन्म पर आधारित होता है जबकि वर्ण व्यवस्था यह कर्म पर आधारित होता है। वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र, शूद्र में जो है विभाजित थी। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन जो है सत्य है? ऑप्शन नंबर है जाति तथा वर्ण दोनों जन्म पर आधारित है। आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीटेड हो गया है। इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जात तथा वर्ण दोनों पर समाज का स्तरीकरण जो है हम करते हैं। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, व्यक्ति के वर्ण, व्यक्ति के वर्ग का निर्धारण होता है। ऑप्शन नंबर ए है उसके व्यवसाय द्वारा, ऑप्शन नंबर बी उसके जन्म द्वारा, ऑप्शन नंबर सी उसकी जाति द्वारा और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उसकी सामाजिक परिस्थिति के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उसके व्यवसाय के द्वारा। सामाजिक वर्ग समाज में आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्थाओं का समूह है। समाजशास्त्रियों, राजनीतिक वैज्ञानिकों, अर्थशास्त्रियों, मानव विज्ञानियों और सामाजिक इतिहासकारों आदि के लिए वर्ग एक आवश्यक कारक है। व्यक्ति के वर्ग का निर्धारण इसके व्यवसाय द्वारा जो है होता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, वर्ण शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम किया गया। वर्ण, वर्ण शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम प्रयोग किया गया, कब किया गया? ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद में, ऑप्शन नंबर बी पुराणों में, ऑप्शन नंबर सी उपनिषदों में और लास्ट ऑप्शन नंबर डी स्मृतियों में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऋग्वेद में। वर्ण शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ऋग्वेद में किया गया, जिसका रचनाकाल लगभग 4000 ईसा पूर्व, 4000 ईसा पूर्व, ठीक है, 4000 ईसा पूर्व में माना जाता है। वैदिक काल में इन वर, इन वर्गों में आपसी वैवाहिक खान पान या अन्य सामाजिक सहवास संबंधी कोई प्रतिबंध जो है नहीं थे। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के मुसलमानों के बीच जुलाहा जाति समूह में कौन शामिल है? ऑप्शन नंबर ए है दर्जी, ऑप्शन नंबर बी कसाई, ऑप्शन नंबर सी कुम्हार, ऑप्शन नंबर डी संगीतकार और लास्ट है हमारा ऑप्शन नंबर ई बुनकर। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन हमने आप लोगों से पिछले प्रैक्टिस सेट में पूछा गया, पूछा था, जिसका जो है मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ई यानी कि बुनकर, ठीक है। जो ये बुनकर हैं यानी कि उत्तर प्रदेश के मुसलमानों के बीच जुलाहा जाति समूह जो है बुनकर में शामिल है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ई। फ्रेंड जो भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं आप लोग उसका कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताया करिए, इससे हमें भी एक मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। बढ़ते हम आज के अपने लास्ट प्रश्न की तरफ। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, नायर कौन है? ऑप्शन नंबर ए एक जाति है, ऑप्शन नंबर बी एक जनजाति है, ऑप्शन नंबर सी है एक मुस्लिम समुदाय है और लास्ट हमारा option number D A M Shah. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप लोग वीडियो को डिसलाइक कर दें और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर कंसीडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।